जय हिंद दोस्तों, शैलेश टेक क्लासेस में आप सभी का स्वागत है। आप लोग का पसंदीदा वो बेस्ट क्लासेस वीडियो लेके आ चुका हूं, जिसमें बताने वाला हूं रक्षा अनुसंधान व विकास संगठन के तरफ से बेहतरीन रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन जारी किया गया है दोस्तों। तो दो दो लैब डीआरडीओ के दो दो लैबों से आपके लिए रिक्रूटमेंट आ गया है। अगर आपने अभी तक इस फॉर्म को नहीं फिलअप किया है तो प्लीज़ फिलअप कर लीजिए, क्योंकि बेस्ट अपॉर्चुनिटी आप लोग के लिए रहने वाला है दोस्तों। इसमें बता दूँ बहुत सारे लोग एलिजिबल रहने वाले हैं, तो वीडियो को लास्ट तक बना रहिएगा। ए टू जेड इसमें नोटिफिकेशन के डिटेल्स को बताऊंगा, अप्लाई कैसे करना उसका लिंक भी प्रोवाइड किया हूं इस वीडियो के लिंक में, तो वहां से आप जाके अप्लाई कर सकते हैं, नोटिफिकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं। और एक चीज़ और, इसमें अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह के latest and best job notification पाने के लिए। तो मैं दोस्तों आपको नोटिफिकेशन ओपन करके दिखा देता हूं। जैसे आते हैं तो व्यू ऑल पे जब करेंगे तो यह नोटिफिकेशन आपको शो करेगा। जैसे ही कि आप नीचे स्क्रॉल करके आना है, नीचे स्क्रॉल करके आएंगे तो पहला आपका दे रखा है, यहाँ पे देख लीजिए इंगेजमेंट आपका ये I N M S Delhi DRDO invite application for the engagement of 38 apprentice के लिए ट्रेनिंग जो कि सेशन आपका होगा 2023-24 के लिए रिक्रूटमेंट निकाला गया है दोस्तों। तो अगर आपने इसका फॉर्म फिलअप नहीं किया है तो इसको फिलअप कर लीजिए। और सेकेंड आपका है जो कि वो भी दिल्ली के तरफ से ही निकाला गया है, application for the engagement apprentice under apprenticeship act 1961 one year के लिए होगा। और D E S I D O C Delhi के तरफ से ये भी अप्रेंटिस निकाला गया है। तो दोनों लैब में अगर अप्लाई करना चाहते हैं तो अप्लाई कर लीजिए। वीडियो के लास्ट तक बना रहिए, इसमें दिखा देता हूं कि आपको कौन कहां से फॉर्म को फिलअप कर सकता है। तो पहला वाला है जो जो कि आई एन एम एस है, उसके पीडीएफ को जैसे आप डाउनलोड करते हैं तो डाउनलोड करने के बाद आपको मिल जाएगा उसमें लिंक और गाइडेंस की इसको कैसे अप्लाई करना है। यह रिक्रूटमेंट दोस्तों institute of nuclear medicine and allied science की तरफ से, जो कि government of India ministry of defence DRDO की तरफ से निकाला गया है, जिसमें दो तरह के अप्रेंटिस स्कीम है, जो कि पहला आपका है डिप्लोमा अप्रेंटिस के लिए और दूसरा है ग्रेजुएट अप्रेंटिस, यानी बीटेक बीएससी वाले इसमें एलिजिबल रहेंगे। उनको स्टाइपेंड पर मंथ यानी कि सैलरी मिलेगा आठ हज़ार रुपया और ग्रेजुएट वालों लोगों के लिए नौ हज़ार रुपया स्टाइपेंड इसमें मिलेगा। दोस्तों पहला आपका है डिप्लोमा इन कंप्यूटर इंजीनियरिंग होना चाहिए, इलेक्ट्रिकल होना चाहिए, mechanical engineering, medical lab technology होना चाहिए, उसके बाद से diploma in modern office practice होना चाहिए, इंग्लिश हिंदी ऑफिस मैनेजमेंट। और उसके बाद से ग्रेजुएट में बता दे तो B L I S C library science होना चाहिए, बी फार्मा होना चाहिए, B S C biology chemistry physics mathematics, इनमें से किसी से भी अगर आपने बी एस सी किया है तो आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। इसका सिलेक्शन मेरिट बेस्ड किया जाता है। और उसके बाद से अप्लाई करने के लिए देख सकते हैं कि ये आपका यहाँ पे दे रखा है आपको अप्रेंटिस जो पोर्टल है आपका ग्रेजुएट और डिप्लोमा के लिए, वहाँ से आपको इसमें अप्लाई कर लेना है। और उसके बाद से यहाँ देख सकते हैं इसका लास्ट डेट मैं बता दूं तो 22 फरवरी 2023 तक आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसीजर है जो कि परसेंटेज मेरिट बेसिस पे होगा और एक भी इसमें अप्लीकेशन फॉर्म भरने के लिए शुल्क नहीं लगेगा दोस्तों। तो आप ज़रूर अप्लाई कीजिए अगर आप इसमें एलिजिबल हैं। उसके बाद से नेक्स्ट मैं बता दूं इम्पोर्टेंट, तो इम्पोर्टेंट आपके लिए इसमें कोई टी ए डी ए आपको नहीं दिया जा सकता है। इसमें आपको साफ यहाँ पे मेंशन किया गया कि कोई टी ए डी ए आपके स्टाइपेंड के अलावा इसमें कुछ नहीं मिलेगा। अप्लाई करने के लिए मैं बता दूं दोस्तों, तो अप्लाई करने के लिए आपको ये जो आपका अप्रेंटिस का यहाँ लिंक दिया है, इस पर क्लिक करेंगे तो क्रोम से आपका ओपन हो जाएगा और उसमें जो यूज़र आईडी यहाँ पे दे रखा है देख सकते हैं कि इसको डाल के सर्च करेंगे तो आपको यहाँ अप्लाई करने के लिए मिल जाएगा। जैसे कि मैं यहाँ दिखा दूँ आपको, जैसे ही क्लिक करते हैं तो यह क्रोम देता है, क्रोम के बाद से आ जाएंगे आप एन ए टी एस आपका जो अप्रेंटिस पोर्टल है, यहाँ से आप सर्च करके फाइंड अपॉर्चुनिटी में जाके सर्च करेंगे और सर्च करने के बाद आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद सेकेंड लैब का मैं बस दिखा दे रहा हूँ इसी वीडियो में आपको। सेकेंड लैब का भी अप्रेंटिस रिक्रूटमेंट दोस्तों है वो आपका D E S I D O C से निकाला गया है, दिल्ली का ये भी है। उसके बाद से जैसे इस पर क्लिक करते हैं तो आपको मिल जाएगा, यहाँ देख सकते हैं कि लिंक ओपन हो रहा है। जैसे लिंक ओपन हो जाता है तो आपके सामने ये आइकॉन आ जाएगा। जैसे कि आप नीचे स्क्रॉल करके आएंगे तो यहाँ दे रखा है, आप यहाँ एडवर्टाइजमेंट एंड आप एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं। तो एडवर्टाइजमेंट पर मैं क्लिक करता हूँ। जैसे क्लिक करने के बाद आपके सामने उसका एडवर्टाइजमेंट पीडीएफ आ जाएगा। जैसे कि defence scientific information documentation centre के तरफ से निकाला गया है जो कि आपका दिल्ली में है और इसमें भी अप्रेंटिस के लिए है। जैसे कि देख सकते हैं कि नंबर ऑफ वैकेंसी केवल 21 है, लाइब्रेरियन इंफॉर्मेशन साइंस, तो ये आपका पोस्ट है। इसमें भी 9000 और 8000 स्टाइपेंड मिलेंगे डिप्लोमा और उसके बाद से इसमें ग्रेजुएट के लिए। उसके बाद से देख सकते हैं आपका गाइडलाइन है, आपको भी अप्रेंटिस इंडिया पोर्टल से ही जाके अप्लाई करना है। तो ये था दोस्तों पूरा फुल डिटेल्स। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।